स्वमट सेट माम की कहानी पर मबनी च्यूंटा और जेंगर तर्जमा बलवन सिंह आंसू एंट एंड दी ग्रॉस हापर पड़ा करते थे बच्पन में ये हिकायत एक था च्यूंटा और एक था जेंगर च्यूंटा मेंटी था रस्द जमा करता तमाम मौसम गर्मा जेंगर मस्त रहता बेव फिकर किसी पत्ते पर बैठा गाने गाता रहता मेंटी के पास ता सर्दियों में ख़दाना निकम्मे के पास ना था एक तिन का भूप से बेहाल हुआ मांगने गया जुआब में दिखा दिया अंगूटा पूछा करते क्या रहे हो सारी गर्मियां सर जुका कर बोला गाते बजाते वक्त निकल गया तो जाओ गाने गाओ अब भी नसीयत कहानी की है बहुत सीधी इनाम पाती है जाओ फिशानी सजा पाती है लापरवाई ही मुझको तो उस मस्त शादमा पर तरस आता मसल डालता जब भी देखता कोई च्यूटा मैं वाकप था दो भाईयों से टाम और एडवर्ड नाम से शादी शुजा थे बच्चे थे दोनों के टाम के सर में जाने क्या फ़तूर आया कहने लगा बना नहीं मैं खाने की जिम्मेवारी के लिए घर छोड़ा काम समेटा इकठे किये पैसे और निकल बड़ा यॉर्प अयाशी के लिए दो बर्स ही में पैसे निकल गए मलबु साथ होटल बड़िया खाने तिस पर दरजनों मुआशके बहुत दोस्त थे विक्रमंद ना हुआ खुश दिल था हर दिल अजीद था कुछ करते मदद कुछ देते उधार चाल ना सकता था ये सिलसला हमेशा बड़े भाई की तरफ रुजू किया आखर केने लगा गर मिल जाए कुछ रकम इकठी शुरू कर दे फिर से श्रीफाना जिन्दगी ख्याल था खांदान खांदानी नमूस का दे दिया पैसा किसी बिगड़े शैजादे की तरह सब कुछ हो जाड़ाया दो बार उस ने किया ऐसा खत्म हो गया इतबार उसका आजमाया तुकंडा नया घरसी बलेक मेल करने की वेटर कभी बनता कभी चलाता टेक्सी अपनी नहीं और मेरी इज़त का तो ख्याल रख कर का भाई ने बोला अच्छा तो फिर देते रहो कुछ ही गुजारे के लिए जब देखा ये लामत नाही था ये सिल्षला भाई ने बंद किया बता टाम ने चक्कर चलाया नया आया घबराय हुआ बोला किसी को दे बैठा हूं धोका पुलिस लगी है पीछे हो जाएगी जेल मुझे इस सवाल था खांदान की इज़त का दे कल रकम बड़ी छुडवाली जान भाई की मगर दोका तो खुद एडवर्ड के साथ हुआ था दोनों ने मिलके उड़ाया पैसा टाम और वो शखस जिसको दिया था दोका एक रोज एडवर्ड सरा सीमगी में आया कि जैसे उसके सर पर पहाड टूड़ा बोला मेरे साथ बहुत बुरा हुआ मेनत की मैंने तमाम उम्र एश करता रहा भाई मेरे वाल पर मैं कुछ जमाना कर पाया टाम बना है मालक लाखों का हैरानगी से पूचया ये बुजज़ा क्या हुआ बताया कर ली थी छादी उसने दूसरी औरत थी हमारी माँ की उमर की वो चल बसी ये मालक बन गया दो खोटियों और धेर दौलत का गो मुझे आ रही थी हैंसी मुनासब बलफाज में जताई हम दर्दी मेनत और फिकर करते नजर आने लग गया था बूड़ा साट का गो था चैलिस का टाम जो चोटा था दो बरस नजर आता था पैंटिस चैलिस का शायद ला परवाई और जिंदे दिली की वज़ा से मैं टाम के लिए खुश था मिलने गया तो वो भी खुश हुआ अदा करने लगा मेरा शुक्रिया कि मुश्कल की दिनों में सासे दिया उसका चंद रोज उसके हां मेमान रहा खुले दिल से तवाजो करता मगर गाहे बगाहे उधार मांग लेता एक आद शिलेंग का आदत है बरसों की जाते जाते जाएगी